Hello everyone and I welcome you all to my channel exploring Delhi with Aadya. So thank you so much. मेरे लिए ज़रूर आपने एनर्जी प्रेयर की होगी जो मैंने अब तक की ज़िंदगी में सबसे लंबी व्लॉगिंग की है। सुबह साढ़े छः बजे मैं इंद्रलोक के लिए निकली थी और घर में मैं एंटर हुई हूँ शाम को साढ़े पाँच बजे। मतलब कुछ घंटे की देरी थी, नहीं तो पूरे बारह घंटे मैंने मार्केट में ही बिताए कंटिन्यूस। और इसके लिए इतनी एनर्जी और इतनी पावर मुझे कहाँ से आ रही थी मुझे पता चल गया। तो इसके लिए thank you thank you thank you so much. मैंने पहले इंद्रलोक मार्केट कवर की, उसके बाद सीलमपुर मार्केट कवर की। दोनों ही मार्केट्स के बाकी बाकी सारे सारे पार्ट्स बहुत जल्दी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और लिटरली ऐसी ऐसी चीज़ें मैंने ढूंढी हैं जानबूझकर जो कि आज तक मैंने आपको पहले कभी अपने व्लॉग्स में ना दिखाई हूँ। ठीक है, so you can trust me for sure. Channel को सब्सक्राइब करके रखना और ताकि ये सब जब भी वीडियोस आएँ सारे उनका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता जाए। तो आज आप देख रहे हो सबसे पहले इंद्रलोक पार्ट वन, पार्ट टू भी बहुत जल्दी शेयर करूंगी, सीलमपुर ब्लॉग भी शेयर करूंगी। सो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप दिल्ली की बेस्ट मार्केट्स और बेस्ट बजट शॉप्स के बिल्कुल लेटेस्ट वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरा यानी आद्या का चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन ऑन करना ना तो आज मैं दिखाऊंगी आपको सबसे पहले हारून भैया के सूट्स का कलेक्शन जो कि बहुत ही टाइम से पेंडिंग चल रहा था।
भूलें।
भैया के पास में एकदम लेटेस्ट सारा कलेक्शन आया हुआ है। भैया कुछ अपने कस्टमर्स को अटेंड कर रहे थे तो उससे पहले मैं यहाँ पर आपको दिखा देती हूँ। भैया जी के बगल में जो बर्तनों की शॉप लगती है, भैया से मैंने आज दो सर्विंग स्पून लिए थे थर्टी थर्टी रुपीज़ वाले, बहुत सॉलिड क्वालिटी है, स्टील में भी स्टेनलेस स्टील क्वालिटी है, बहुत ही बढ़िया वाली। तो आप भैया से ले सकते हो जैसा भी आपको साइज़ रिक्वायर्ड हो। ये जो मेरे हाथ में आप देख रहे हो एक ये लिया था, एक और था फ्राइंग पर्पज़ से, तो बहुत अच्छी क्वालिटी है थर्टी रुपीज़ के अकॉर्डिंग। साथ ही साथ यहाँ से आप टी स्पून्स भी ले सकते हो, छोटे साइज़ बड़े साइज़ सब मिलेंगे। ये जो मेरे हाथ में है ये और ज़्यादा हैवी क्वालिटी वाले हैं, तो ये आपको छः के सेट के हिसाब से मिल जाएंगे। साथ ही साथ आप इसमें ले सकते हो फोक्स, और यहाँ पर आपको बिल्कुल अच्छी क्वालिटी की स्टेनलेस स्टील कटोरियाँ भी मिल जाएंगी। इनके मैचिंग आप ले सकते हो, ये मैं आपको सिर्फ डिज़ाइंस दिखा रही हूँ, ठीक है। तो ये अच्छी क्वालिटी अच्छे प्राइजेस में भैया के पास मिल रहा है। साथ में आपको यहाँ पे तड़का पैन मिल जाएगा, नॉन स्टिक वाला चाहिए वो भी है और स्टील वाला भी है, साथ ही साथ एल्यूमिनियम वाला भी है। तो चलिए यहाँ से मैं आपको दिखाना शुरू करती हूँ हारून भैया जी का कलेक्शन। फर्स्ट सूट जो आप देख रहे हैं इसके लिए प्योर मसलिन लिखना बहुत ही कम है गाइस, क्योंकि ये प्योर मसलिन से भी कुछ ज़्यादा ही मस्त ज़बरदस्त वाला फैब्रिक है। मैंने ये फैब्रिक फर्स्ट टाइम टच किया है। साथ में आपको प्योर मसलिन का ही दुपट्टा मिल रहा है। जितने भी सूट्स मैं आपको दिखाऊंगी, जो भी आपको पसंद आता है उसका स्क्रीनशॉट लेके आप हारून भैया को भेज देना। इनके सूट दिखाने के साथ ही इनका नंबर फ्लैश होगा, हारून भैया लिख के इनका फ़ोटो भी दिखेगा, तो उस पर जो नंबर लिखा है उसी में हारून भैया जहाँ लिखा है वही वाले नंबर पे आपको कांटेक्ट करना होगा, ठीक है। तो भैया के कुछ यहाँ पे बुटीक वाले कस्टमर्स आए हुए थे, भैया साथ साथ में उनको भी दिखा रहे हैं और मुझे भी दिखा रहे हैं, इसीलिए उन्होंने प्राइस जो है फाइनल वाले यहाँ पे मुझे कोई कोट नहीं किए हैं। आपको जो पसंद आता है आप उसमें जो है ले सकते हो स्क्रीनशॉट भेज के भैया से, ठीक है। इसमें ज़्यादातर जो मैं आपको दिखा रही हूँ प्योर मसलिन और प्योर ऑर्गेन्जा के ही रहेंगे। एक बर्बरी सिल्क का भी दिखाऊंगी, प्योर कॉटन का भी दिखाऊंगी और एक दो मैं आपको कोट सेट्स भी दिखाऊंगी। और इस वीडियो में आगे जो धासु सूट वाले भैया के पास जो कोट सेट्स आए हुए हैं बहुत ही ज़्यादा बजट फ्रेंडली और ऐसे डिज़ाइन शायद अपने अभी तक कहीं और देखे भी ना हो, तो वो हम आपको दिखाएंगे आगे वीडियो में, आप बने रहिएगा। सो, एक एक करके यहाँ पे मैं आपको प्योर के सारे सूट्स दिखा रही हूँ, सारे आर्टिकल दिखा रही हूँ। मैंने कहा था अभी कुछ दिन पहले कि भैया का मैं आपको एक शॉर्ट वीडियो <laughs> शेयर करूँगी सूट्स का, पर भैया ने जब फ़ोटोज़ भेजी ना, फ़ोटोज़ में वो बात नहीं आ रही थी जो वीडियो में डायरेक्टली देखने पर आती है। मतलब उसमें खाली मसलिन या ऑर्गेन्जा लिख देने से डायरेक्टली पता नहीं चलता यार, जब चीज़ हाथ में आती है ना तभी पता चलती है। तो लिटरली एक एक फैब्रिक बहुत ज़्यादा प्रीमियम है, सॉफ्ट मतलब सॉफ्ट है, बिल्कुल सॉफ्ट ऑर्गेन्जा है, प्योर का ही रहेगा ये सारा। कई जो है उसमें आपको बॉटम भी प्योर की मिल रही है, तो जो भी आप लेना है एक बार उसके बारे में कंफर्म ज़रूर कर लेना। ये जो आप देख रहे हैं ये पूरा आपका ऐसा किरोशिया वाला सूट रहेगा, ऑर्गेन्जा का, प्योर ऑर्गेन्जा का साथ में दुपट्टा है और इसमें ब्रश पेंट में भी आप देखोगे तो गोल्डन शाइन है, बहुत ही प्यारी सी। किरोशिया का आगे मैं आपको ब्लैक कलर भी दिखाऊंगी, एक बहुत ही सुंदर सा। ये देखिए पूरा हैंडवर्क है, बहुत प्यारा। नेक्स्ट आप देख रहे हैं ऐसा सूट मैंने फर्स्ट टाइम देखा है भाई, प्योर ऑर्गेन्जा में, और इसमें जो कुंदन का, कटदाने का और नलकी का जो वर्क है ना, ये ऑफ शाइन में अगर आप ध्यान से देखो, ज़्यादातर सूट्स में सिल्वर होता है, गोल्डन होता है, बट ये एंटीक शाइन जो होती है ना ये उसमें है और ये बहुत बहुत ज़्यादा ग्रेसफुल है। कलर्स वगैरह जितने भी डिज़ाइंस मैं आपको दिखा रही हूँ उसमें मिल जाएंगे। दामन आ गया। नेक्स्ट जो मैं दिखा रही हूँ ये भी आपका रहेगा बर्बरी सिल्क में। ये बहुत बहुत ही प्यारा सा फैब्रिक है, मुझे बिल्कुल पहचान नहीं थी इसकी, इसलिए मैंने भैया से पूछा कि भैया ये तो मुझे नहीं पता चल रहा मसलिन है कि सिल्क है क्या है। सो ही टोल्ड मी बर्बरी सिल्क है, कपड़ा बहुत प्यारा है, पार्टी वेयर है, हर एज ग्रुप इसे वेयर कर सकता है। और इसका आप दुपट्टा देखिए, कंट्रास्ट कितना प्यारा दिया हुआ है इंग्लिश ग्रीन और लेवेंडर शेड में। सो प्लीज़ आपको जो भी पसंद आता है सूट स्क्रीनशॉट लेके हारून भैया के नंबर पे भेज देना और परचेज़ कर लेना। वो मेरठ से दिल्ली आते हैं, दिल्ली में उनका कोई परमानेंट शॉप नहीं है, लेकिन उनके इंडिया ही नहीं इंडिया से बाहर के भी बहुत सारे कस्टमर्स हैं। तो अगर आप एक पीस पूरे दुनिया में कहीं भी किसी भी कोने में बैठे बैठे लेना चाहते हो, hundred and one percent you can trust him, ठीक है। तो ये आ गया आपका एक और प्यारा सा प्योर ऑर्गेन्जा का सूट, प्योर शिफॉन के दुपट्टे के साथ में, और ये इसके कलर्स आएंगे। बहुत ही प्यारा सा लाइट ऑरेंज है और ये आएगा आपका ऑफ वाइट कलर। अब ये सूट आपको मैंने भैया की शॉप पे पहले भी कई बार दिखाए हुए हैं, लेकिन ये जो आया है ये डिफरेंट डिज़ाइन है। प्योर जॉर्जेट में ऐसा फुलकारी जैसा थ्री डी वर्क है ये पूरा, जितना भी आप देख रहे हो। दुपट्टे पे भी फोर साइड आपको इसी तरीके की एम्ब्रॉयडरी मिलेगी। इसमें आपको कलर्स ऑप्शंस, डिज़ाइन सभी कुछ मिल जाएंगे। लाइट कलर चाहिए तो मिल जाएंगे। इसके बाद जो आप देख रहे हैं ये खोज कला का ब्रांड है, मैंने फर्स्ट टाइम इस ब्रांड का नाम सुना है। ब्रांडिंग इसकी हो रखी है, टैग लगा हुआ है सूट पे, खोज कला का प्योर ऑर्गेन्जा का सूट है और इस तरीके का आपका दुपट्टा रहेगा कटवर्क बॉर्डर के साथ में। सारे डिज़ाइनर पीसेस है एक एक जो भी मैं यहाँ दिखा रही हूँ। मेरी आवाज़ शायद आज आपको थोड़ी सी भारी लग रही होगी क्योंकि मैं सुबह साढ़े छः बजे की घर से निकली हुई, शाम को पाँच बजे ही घर में एंटर हुई हूँ। मैं पहले इंद्रलोक गई थी, फिर ग्यारह बजे के बाद मैं गई सीलमपुर। वहाँ पर भी जाते टाइम मेरे फ़ोन की बैटरी ना चौदह परसेंट थी और सोचो मैं सीलमपुर जाके व्लॉगिंग करने जा रही हूँ चौदह परसेंट बैटरी लेके फ़ोन में। तो वो सीलमपुर मेट्रो स्टेशन पे बैठ के मैंने लगभग एक घंटा बिताया, अपने फ्रूट्स वगैरह खाए, फ़ोन चार्ज किया, मुश्किल से फिफ्टी सिक्सटी परसेंट और हो गया था क्योंकि मेरे पास पावर बैंक है, उसकी वजह से थोड़ा फिफ्टी सिक्सटी परसेंट हो गया और then फिर मैं आगे आपके लिए सीलमपुर मार्केट कवर करके आई हूँ। वहाँ पे भी फाइनली जो जो चीज़ें मुझे ढूंढनी थी, पता करनी थी, बहुत कुछ समझ में आ गया है। तो आप लोगों के साथ बहुत जल्दी सीलमपुर के व्लॉग्स भी शेयर करूँगी and you will really gonna love that क्योंकि वहाँ पे अभी से ही आपको विंटर कलेक्शन भी मिल रहा है, बहुत धांसू वाला। तो सीलमपुर का जो भी बेस्ट कलेक्शन है, जो आपने सोचा भी नहीं होगा, और इतने <laughs> रेट्स तो ऐसे हैं कि बस पूछो मत। सो वो सब दिखाऊंगी मैं आपको। स्टे ट्यून, जिन्होंने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिएगा, ताकि सीलमपुर के जब भी व्लॉग्स आएँ तो आप तक उसका नोटिफिकेशन बहुत जल्दी जल्दी मिल जाए। सो यहाँ पे जो मैं आपको दिखा रही हूँ ये प्योर मसलिन का रहेगा आपका कोट सेट, बहुत ही सुंदर इसमें बेल्ट है एडजस्टमेंट के लिए, और ये आएंगे आपके पैंट्स, ठीक है। इसमें साइजेस वगैरह जो भी है भैया से पूछ लेना क्योंकि ये रेडी टू वेयर है, प्योर मसलिन का है। इसका प्राइस मैंने यहाँ पे कोट कर दिया है, ठीक है। ये दो अभी फ़िलहाल भैया के पास प्रिंट है, आते रहते हैं सब कुछ, वो यहाँ पे नहीं लाते, बहुत कुछ मेरठ में ही उनके पास है। आप मेरठ जाना चाहते हो तो भैया को कांटेक्ट करना प्लीज़, वही आपको बताएंगे जो भी एड्रेस है वहाँ का। तो किरोशिया में मैंने आपको बोला एक और दिखाऊंगी। ये जो आप देख रहे हैं ये पूरा फ्रंट पे आपका किरोशिया है और इसका जो बैक का फैब्रिक है वो प्योर मसलिन है, साथ में इस तरीके का दुपट्टा रहेगा। इसमें वाइट वाला जो पोर्शन है एक बार पूछ लेना, बहुत सॉफ्ट है वैसे तो, क्या है फैब्रिक मुझे नहीं पता। और कॉर्नर में यहाँ पे भी किरोशिया का आपको लेस मिल रहा है, ठीक है। ये सूट मैंने आपको दिखा दिया, ब्लैक लवर्स के लिए बहुत सुंदर सा है ये। नेक्स्ट आप जो देख रहे हैं ये भी काफ़ी डिज़ाइनर है, प्योर कॉटन का सूट रहेगा। नेक पे पूरा ये एम्ब्रॉयडरी है, ये देखिए पैच पे एम्ब्रॉयडरी है, गोटे का कर, काम है और साथ में आपको प्योर का दुपट्टा मिल रहा है ब्रश पेंट वाला। सो ये भी बहुत सुंदर सा आर्टिकल है। एक और किरोशिया जैसा सूट मैं आपको दिखा रही हूँ। भैया का तो लाइक जो मतलब क्या बोलूँ मैं, भैया का ऑर्गेन्जा भी मसलिन जैसा लगता है, आप बिल्कुल पहचान नहीं पाओगे अगर कोई ना बताए ना, देख के वीडियो नहीं पहचान पाओगे। इसलिए मैंने वो फ़ोटोज़ का शॉर्ट वीडियो बना के अपलोड नहीं किया, कोई फ़ायदा नहीं था, समझ नहीं आता। अच्छा, ये जो आप सूट देख रहे हैं ना, ये सूट बहुत ही प्यारा सा है, डिसेंट सा येलो कलर का, बस इसके साथ में जो दुपट्टा है वो बड़ा कातिलाना है, मल्टी कलर का आएगा। नेक्स्ट यहाँ पर आप देख रहे हैं रेड कलर में, ये भी आपका प्योर ऑर्गेन्जा का सूट रहेगा। इसमें जो ये रोज़ के फ्लावर्स बने हुए हैं ना, ये पूरे पर्ल्स की कढ़ाई है, कुछ भी पेस्टेड नहीं होता भैया के सूट्स में, ज़्यादातर चीज़ें जो है वो आपको टक्ड ही मिलेंगी। देन ये भैया ने दिखाया है भी प्योर ऑर्गेन्जा में है, ऐसा फ्लेम्स सी बनी हुई थी, बड़ा ही डिज़ाइनर सा है। इसके दुपट्टे पे भी सेम आपको पैटर्न देखने को मिलेगा, वही जो ब्रश पेंट वाला, हैंड पेंट जो भी आप लोग बोलते हो वही चीज़ है। देन एक और बहुत ही डिसेंट सा सूट मैं आपको दिखा रही हूँ, ये भी प्योर ऑर्गेन्जा का है। इसका प्राइस बता दिया भैया ने, मुझे नहीं पता कैसे बातों बातों में, तो ये इसका प्राइस भैया ने बोला कि नेगोशिएबल है, तो देख लेना, आपको पसंद है तो आप ले सकते हो। इसी तरीके के बाकी भी सूट्स के प्राइजेस आप लगा लो, आगे ऊपर नीचे रहेंगे। नेक्स्ट है आपका प्योर मसलिन में एंड ये आ गया आपका प्योर ऑर्गेन्जा में। भैया साथ साथ ना अपने कस्टमर्स को भी दिखा रहे थे, तो उनको जो चाहिए था वो फिर शॉर्टलिस्ट करते जा रहे थे। तो ये इस बार हारून भैया का कलेक्शन था। पार्ट टू भी ज़रूर देखना, बहुत अच्छा मैंने वहाँ पे भी कलेक्शन आप लोगों के लिए कवर किया है। आज मार्केट थोड़ा सा देर से लगा था, लेकिन देर होते होते भीड़ हो गई थी, मार्केट पूरा लग गया था। और बाकी तो आपको पता ही है पर्स मोबाइल का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। मुझे धैर्य का नाम शाउट आउट करना था, सो मैंने कर दिया। धैर्य आपकी मम्मा मिली थी मुझे, so baby God bless you. और बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे जो है सब्सक्राइबर्स मुझे मार्केट में मिले थे, बहुत बहुत अच्छा लगा आप लोगों से मिलके। मार्केट में एक्चुअली धक्का मुक्की इतनी होती है कि कहीं आप दो मिनट ठहर के बात नहीं कर सकते, आपको चलते ही रहना होगा, तो बस इसलिए hello tata see you bye bye हो जाता है। तो लेकिन बहुत अच्छा लगा, आप लोगों ने क्या शॉपिंग की बस मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा। अब यहाँ से मैं आपको कुछ दिखा रही हूँ जो कि हारून भाई के पास में आपको रेडी टू वेयर का कलेक्शन मिलेगा, और ये सारे आपके प्योर फैब्रिक में रहेंगे, प्योर चिनॉन के हैं या आपको प्योर ऑर्गेन्जा इस तरीके का फैब्रिक मिल जाएगा। फ्रंट बैक दोनों हैवी है, ए लाइन फ्रॉक स्टाइल सब मिलेंगे। इनमें आपको स्कर्ट्स भी मिल जाती हैं और गरारे शरारे भी मिल जाते हैं। तो इनके प्राइजेस भी भैया आपको बताएंगे और जेन्युइन प्राइस ही बताएंगे, नेगोशिएट हो जाता है, कोई ऐसी टेंशन वाली बात नहीं है। अब बस देखो एक दो तीन मिनट के अंदर ही, नहीं नहीं एक दो तीन चार, बस कुछ ही सेकंड्स में भैया का नंबर जो है स्क्रीन पर फ्लैश होने वाला है। प्लीज़ आप लोग वीडियो को ध्यान से देखा करो, जिनके नंबर मैं बोलती हूँ कि मैंने दिए हैं तो मैं देती भी हूँ, अगर आप स्किप करके आगे देखोगे तो नहीं मिलेगा, ठीक है। तो हारून भाई के पास मैंने आपको फैब्रिक दिखा दिए हैं, पूरा का पूरा रेडी टू वेयर कलेक्शन भी दिखा दिया है। यहाँ पर नंबर साथ में फ्लैश कर रही हूँ, ये हारून भैया का नंबर है, ओके। इनसे आप मंगवा सकते हो एक सूट घर बैठे भी। तो अब मैं आपको मॉर्निंग से शुरू करती हूँ कि मैं यहाँ सात बज के पाँच मिनट पर सुबह कहाँ पहुँची थी, गुड्डू भाई की शॉप पे, जहाँ पर ऑलरेडी मेरे ऐसे सब्सक्राइबर्स आए हुए थे जो घर से रात को एक दो बजे निकले थे इस मार्केट में छः बजे पहुंचने के लिए, सोच के देखो। और हम जो पास वाले हैं वो हम <laughs> सोचते हैं कि चलो दस मिनट का ही तो रास्ता है, आराम से चलेंगे। इतनी मतलब मार्केट की वैल्यू है भाई। सो भैया के पास में सबसे पहले ही देखो शॉकिंग, मेरी नींद उड़ जाती है भैया के सूट और उनके प्राइस सुन के। ये देखो शरारे वाला सूट है, मेरे ना थकावट की वजह से आवाज़ थोड़ी सी बैठी सी लग रही होगी शायद, मैं बहुत टायर्ड हूँ आज। शाम वाली मार्केट नहीं जा पाई मैं, रोहिणी वाली नहीं जा पाई, लेकिन इंद्रलोक और सीलमपुर मैंने कवर किए हैं। तो यहाँ पे स्टार्टिंग में ही फोर फिफ्टी रुपीज़ के बहुत ही प्यारे प्यारे सूट मैं दिखा रही हूँ। इवन जो फाइव फिफ्टी में भी है, देख के कोई नहीं कह सकता, कोई माई का लाल नहीं कह सकता कि ये फाइव फिफ्टी का है। ये प्योर मसलिन का सूट है, इसमें लेदर वर्क है, मिरर्स पेस्टेड नहीं है, टक्ड हैं, ठीक है। और तो और पैंट्स इसमें सिली सिलाई मिल रही है और मीडियम से थोड़ा बड़ा ही साइज़ था पैंट का, प्योर का शिफॉन का दुपट्टा है। और क्या लोगे, बच्चे की जान लोगे फाइव फिफ्टी में, कुछ भी नहीं मिलता यार। मतलब पैंट्स भी सिली हुई हैं, सिर्फ आपको शर्ट अपने अकॉर्डिंग स्टिच करवानी है। और अब जो मैं आपको सूट दिखा रही हूँ ना, पीछे बैकग्राउंड में बहुत ज़्यादा शोर था और कुछ फ़ैन की काफ़ी लाउड वॉइस थी, तो मुझे वीडियो में सुन के क्लियर नहीं हो पाया कि भैया ने इनके क्या प्राइस बताए थे। मैंने अंदाजे से लिख दिए हैं, साढ़े छः सौ साढ़े सात सौ वाली रेंज है। आपको इसमें जो भी पसंद आता है आप परचेज़ कर सकते हो, स्क्रीनशॉट भेज देना भैया को। जो लेवेंडर शेड का मैंने आपको सूट दिखाया है, ये प्योर जैम कॉटन पे था, कोई बिल्कुल नहीं कह सकता कि जैम कॉटन का है, बहुत ही डिसेंट सा फैब्रिक था। और नेक्स्ट जो मैं दिखा रही हूँ, ये आपको इसके मैं अभी आपको कलर दिखा देती हूँ। इसमें भी आपको साथ में प्योर शिफॉन का दुपट्टा मिल रहा है। एक बार स्क्रीनशॉट लेके इसका नेक देखना कितना सुंदर है। यहाँ पे व्लॉगिंग करना मेरे लिए थोड़ा सा टफ हो जाता है क्योंकि मेरे से भी पहले यहाँ पे सब्सक्राइबर्स बैठे होते हैं। मैं साढ़े छः घर से निकलती हूँ, अब मुझे लगता है साढ़े छः मुझे भी पहुँचना पड़ेगा। तो जो मैंने आपको ग्रीन दिखाया ये उसका पिंक कलर था। नेक्स्ट जो आप देख रहे हैं ये सिर्फ नाइन फिफ्टी रुपीज़ का है, प्योर मसलिन का, और इसका डिज़ाइनर दुपट्टा है प्योर शिफॉन में। अगर ये पीस अवेलेबल हो तो आप बिल्कुल ले सकते हैं। कटवर्क का साथ में बॉर्डर आ रहा है, कुछ इस तरीके का पूरा सूट का लुक है, बहुत ज़्यादा डिज़ाइनर। और बाकी जो आप देख रहे हैं ये रहेगा आपका ऑर्गेन्जा में, ऑर्गेन्जा दुपट्टा के साथ। गुड्डू भाई की शॉप पर आपको फोर फिफ्टी से लेके थाउजेंड फिफ्टी रुपीज़ तक की रेंज में सूट्स मिलते हैं। आने वाले टाइम में हो सकता है कुछ ऐसा हैवी वो आउटफिट ले आए या कोई पीस ले आए जो ग्यारह सौ बारह सौ का हो, दैट्स अ डिफरेंट थिंग. लेकिन आज जो मैंने कवर किया उसके हिसाब से साढ़े चार सौ से हज़ार पचास रुपये तक की रेंज में आपको मिलेगा। और ये जो मैं दिखा रही हूँ ये हर कोई जो आया था भैया की शॉप से इसका एक ना एक पीस ज़रूर लेके गया है। दामन इतना प्यारा है इसका, खूबसूरत सा मल्टी कलर ये सूट रहेगा। और ये इसके बाकी कलर्स आने वाले हैं, ग्रीन पीच के साथ में, पीच कलर है पिंक के साथ में। सो ये भैया का शॉप का मैंने आपको थोड़ा ट्रेलर दे दिया है, नंबर शेयर कर दिया है गुड्डू भैया का। और सामने देखिए स्कूल के बराबर में यहाँ पे ट्रांसफार्मर आते हैं, सामने दिख रहा होगा स्काई ब्लू कलर का। तो इसके सामने बिल्कुल जो गली आती है इसी गली में गुड्डू भाई की ये शॉप है, ठीक है। इनके बगल में आपको मिलेंगे शोएब भाई जो कि बच्चों के ब्रांडेड कपड़े लाते हैं। और देखिए ये जो शॉपकीपर्स हैं जो दुकान के अंदर भी लगाते हैं कुछ यहाँ पे, ये लोग सिर्फ थर्सडे के दिन ही यहाँ पर दुकान लगाते हैं, इसलिए इन्हें बोर्ड लगाने की कोई अनुमति नहीं है। आज चौदह सितंबर है, हिंदी दिवस है, इसलिए अनुमति कह रही हूँ। सो यहाँ पे परमिशन नहीं होती इन लोगों को। कई लोग आप कहते हो कि उनको बोलो बोर्ड लगा ले, हमें आने में आसानी हो जाएगी, वो ऐसा नहीं कर सकते, ठीक है। तो आपको थोड़ा सा लोकेशन का ध्यान रखना पड़ेगा।
तो ब्रांडेड बच्चों के बच्चों के जो ब्रांडेड कपड़े भैया लाते हैं शोएब भाई, वो आज खुद नहीं आए थे, लेकिन उनकी शॉप पर कलेक्शन बहुत अच्छा था। और इस बार बेबी बॉयज़ के कपड़े ज़्यादा भारी थे बेबी गर्ल्स के कपड़ों पे। एक एक कलेक्शन आप देख सकते हो, बहुत ही बेहतरीन। और इसमें फुल स्लीव्स भी आने लगी है, जैसे मैंने अभी आपको सेट दिखाया, अंदर टी शर्ट है, ऊपर श्रग है। धीरे धीरे मार्केट में ना हल्की सर्दियों वाला जो आइटम है वो आने लगा है। ब्रांडेड टी शर्ट वाले भैया के पास भी दिखाऊंगी मैं वुलन शर्ट्स जेंट्स की बहुत ही अच्छी। तो ये दूसरा कलेक्शन है जो कि साढ़े तीन सौ रुपये की सेल का था जहाँ तक मुझे याद है। आ, तो इसमें से भी कोई भी सिंगल ड्रेस आप ले सकते हो। इसमें आपको पाँच से छः साल तक की बेबी गर्ल का, ज़्यादा से ज़्यादा सात साल का तो डेफिनेटली मिलेगा ही मिलेगा। दो तीन साल से लेके छः सात साल तक का तो डेफिनेटली मिलेगा ही मिलेगा इस सेल में। और बाकी जो थोड़े बड़े बच्चे होते हैं उनके लिए भैया अलग से कलेक्शन जो है लगा के रखते हैं, वो सेल में नहीं होता। फिर वो आपको 500 से 900 के बीच की रेंज में ड्रेसेस मिल जाएंगी। पर आपको भी पता है, हमें भी पता है कि उन ड्रेसेस की मार्केट में क्या वैल्यू है। पंद्रह सौ, हज़ार, दो हज़ार में बच्चों के कपड़े आते हैं। पर यहाँ पे भैया के पास प्राइसेस आपको अच्छे मिलेंगे, डिसेंट मिलेंगे। बस आप जो भी लेना अच्छे से चेक ज़रूर करना। भैया रिटर्न एक्सचेंज में बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं, मैं तो यही कहूँगी, ठीक है। तो जो भी लेना अच्छे से चेक करके लेना। और ये देखो हेमा मालिनी जी की ड्रेस कितनी क्यूट लग रही है। ये आ, पूरा जंप सूट था, बहुत ही प्यारा सा। I wish ये मेरे साइज़ में होता। क्वालिटी एक एक फैब्रिक की बहुत ही बढ़िया है। तो सामने ना अभी कुछ ज़्यादा नया आया नहीं है, वही ऐसी इंडो वेस्टर्न टाइप की थोड़ी मोड़ी ड्रेसेस थी। अब जब शोएब भैया आएंगे तभी कुछ धमाल करेंगे, तभी आपको फिर नया कलेक्शन दिखाएंगे, ठीक है। तो गुड्डू भैया की शॉप के बिल्कुल बगल में मैंने आपको दिखा दिए शोएब भैया के जो बच्चों के कपड़े हैं ब्रांडेड वाले, उन्हीं से चार कदम दूर हारून भैया अपनी दुकान लगाते हैं। और इसी गली में आपको मिलेंगे ये बेडशीट वाले भैया, जो नरेश भैया फुटवेयर वाले, उनके बिल्कुल बगल में। अगर आपको केसमेंट की बेडशीट्स चाहिए तो स्पेशली इनकी शॉप पर आप ज़रूर आना, क्योंकि इंद्रलोक में और कोई केसमेंट में स्पेशली इतनी वैरायटी नहीं रखता। हर जगह आपको कॉटन और ग्लेस कॉटन मिल जाएगा, केसमेंट सिर्फ और सिर्फ उन भैया के पास में मिलेगा। प्राइजेस डिज़ाइन सारे बहुत अच्छे होते हैं। यहाँ पे ना ये मैंने एक पिलो कवर निकाला था, मतलब दो तीन निकाले थे। मैंने भैया को बोला था भैया ढूंढ के रखना इसके दो तीन जो भी पीसेज हैं सिंगल सिंगल परचेज़ करने के लिए। सो भैया ने पता नहीं निकाले नहीं निकाले, दोबारा मैं उस गली में गई नहीं। अगर किसी ने लिए थे तो कमेंट करके ज़रूर बताना। ये जो मैं आपको बेडशीट दिखा रही हूँ ये दीवान का साइज़ रहेगा टू फिफ्टी रुपीज़ का, और ये केसमेंट है। सालों साल ऐसा ही मजबूत रहता है, गर्मी में आपको ठंडक देगा और सर्दियों में गर्माहट देगा। कपड़ा बहुत अच्छा है। इवन अगर आपको प्योर कॉटन देखना है तो वीडियो में बने रहो, आगे आपको जयपुरी प्योर कॉटन की। तो अब मैं आ गई हूँ सबा नर्सिंग के बगल वाली गली में, या सबा नर्सिंग वाली ही गली में, जहाँ पे बिलाल भैया की साड़ी की दुकान आती है। तो उस सड़क पर ही, जिसे मैं कलाकार स्ट्रीट कहती थी, अब बैनर हट चुका है, वहाँ पे आपको ये आमिर फैशन वाले भैया मिलते हैं। अगर आप नाम अभी भी नहीं पहचाने हो तो जहाँ पे साढ़े तीन सौ साढ़े चार सौ में आपको रेडी टू वेयर कलेक्शन दिखाती हूँ, ये उन्हीं भैया की शॉप है। बिल्कुल गेट खुलते के साथ में ही मैं भैया की शॉप पे एंटर कर गई थी। यहाँ पे आपको डबल एक्सल के भी साइजेस मिल जाते हैं।
अगर आप थोड़ा सा अर्ली विज़िट करोगे तो इसके लिए आपको सात से साढ़े सात के बीच में भैया की शॉप पर होना होगा। सो, यहाँ पे लाइक आपको ऐसे क्रॉप टॉप श्रग और ट्राउज़र्स वाले ड्रेसेस भी मिल जाएंगे साढ़े चार सौ साढ़े तीन सौ की रेंज में। बहुत बहुत ज़्यादा पैसा वसूल कलेक्शन है। कई बार इसमें आपको ब्रांडेड पीसेस भी मिलेंगे और वो भी साढ़े तीन सौ साढ़े चार सौ रुपये की रेंज में। सिंगल ही होंगे लेकिन बढ़िया होंगे। ये देख रहे हैं आप शरारे के साथ में कितना प्यारा है लेवेंडर शेड का, बहुत ही सुंदर। किसी किसी में आपको दुपट्टा भी मिल जाता है। ये बस सब कुछ लकीली है कि आपको क्या हाथ लग जाए। नेक्स्ट आप जो देख रहे हैं ये ना क्रेप जैसा ही था, ओ एस एम नाम से कुछ ऑसम ऑसम में भी ब्रांड का नाम है। तो ऐसा क्रेप जैसा फैब्रिक था सूट का और कलर बहुत ही ज़्यादा सुंदर है, इंक ब्लू कलर का। इसमें दुपट्टा नहीं था but this was only for four fifty. ये भी जो सेट आप देख रहे हैं प्योर कॉटन में था। तो यहाँ पे फैब्रिक आपको ज़्यादातर रियॉन के और कॉटन के ही देखने को मिलेंगे। अगर आप रियॉन फैब्रिक ले रहे हो कोशिश करो अपने साइज़ से थोड़ा सा बड़ा साइज़ लो, क्योंकि रियॉन मैंने सुना है आप लोगों की कमेंट्स में पढ़ा है मतलब कि धोने के बाद थोड़ा सा श्रिंक हो जाता है। सो कॉटन में कोई प्रॉब्लम नहीं है इतनी, फिर भी रियॉन लेते टाइम आप थोड़ा सा प्रेफर करना बड़ा साइज़ लेने का। अब ये जो मैं आपको सूट दिखा रही हूँ पूरा लंबा चौड़ा, ये दुपट्टे के साथ में है और ये देखो कितनी प्यारी सी इसमें पैंट्स आ रही हैं, वो भी डिज़ाइनर, और सूट में भी नीचे दामन में टसल्स लगे हुए थे। देखो इतना प्यारा पीस सिर्फ साढ़े तीन सौ साढ़े चार सौ में पूरा का पूरा आपको सिला सिलाया मिल रहा है भैया के पास। और शॉप में अदर भी पीछे लगे होते हैं, वो आपको साढ़े छः सौ साढ़े सात सौ की रेंज में मिल जाते हैं। अब मुझे नहीं पता आप ये वीडियो कब देख रहे हो, हो सकता है तीन चार महीने बाद आओ, उस टाइम भैया ने कुछ दिवाली वगैरह के टाइम पे कुछ हैवी सूट टांग रखे होंगे, आप कहोगे भैया आपने तो वीडियो में तो हमने सुना था छः सौ सात सौ में मिल जाता है। तो इस बात का ध्यान रखना कि थोड़ा सीज़न के हिसाब से फ्लैक्चुएशन यहाँ पे रहती है, ठीक है। बाकी सीलमपुर के व्लॉग में मैं आपको बहुत ही सुंदर वाली कश्मीरी कुर्तियाँ दिखाऊंगी, कश्मीरी सूट दिखाऊंगी, तो उसके लिए ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। मुझे वो कलेक्शन दिखाने में बहुत प्राउड फील होगा आप लोगों को, क्योंकि बहुत आपको पसंद आएगा। और सर्दियों में वहाँ पे भैया फेरन वगैरह भी लाएंगे, फेरन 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 वो भी लाएंगे, ठीक है। तो वो दिखाऊंगी मैं शॉप आपको कहाँ मिलती है। तो अब मैं आपको लेकर आ गई हूँ भैया जी के जस्ट बगल वाली शॉप में, जो कि है सलमान भाई जी की साड़ीज़ की। बाहर टेबल पे हमेशा की तरह सेम पुराना प्राइस है साढ़े तीन सौ। यहाँ पे देखिए आपको हर बार नया कलेक्शन देखने को मिलेगा और जितने भी शॉपकीपर्स मैं अपने व्लॉग में स्पेशली कवर करती हूँ वो ज़्यादातर ट्रस्टेड होते हैं, ठीक है। मतलब मैं जिन पर पर्सनली ट्रस्ट कर सकती हूँ, अब हर कोई ट्रस्टेड है या नहीं मुझे नहीं पता, मैं जिन पर ट्रस्ट कर सकती हूँ, कोई इशू है तो मैं उन्हें कॉल करके बोल सकती हूँ कि भैया ऐसे ऐसे हुआ है, इसको ठीक करो, इनका वापस करो, इनके साथ ऐसा हुआ है, मैं बोल सकती हूँ एटलीस्ट। तो इसीलिए मैं उन ट्रस्टेड शॉपकीपर्स की आपको शॉप्स दिखाना ज़्यादा प्रेफर करती हूँ। ऐसे तो मार्केट में बहुत सारे हैं, लेकिन हर किसी का कार्ड दिखा के मैं बोलूँ आप इनसे ऑनलाइन ले लो, आप कुछ लो, खामखा आपको घाटा हो जाए आपके रीसेल करने में या कुछ भी करने में, तो ऐसा तो मैं बिल्कुल नहीं चाहती कि आपके साथ किसी के साथ भी हो, एक रुपये का भी आपको घाटा नहीं होना चाहिए, ऐसी मेरी पूरी कोशिश रहती है। सो इसीलिए मैं आपको सिर्फ ट्रस्टेड शॉप दिखाती हूँ। अब अंदर वाली जो साड़ियाँ हैं ना, अंकल कुछ खोल खोल के चेक कर रहे थे कि कौन सी साड़ी किस रेंज में डालनी है, साढ़े तीन सौ में डालनी है या साढ़े पाँच सौ में डालनी है, इसलिए मैंने यहाँ पे कोई भी प्राइस कोट नहीं किया, मुझे नहीं पता। पर हाँ, जो जो साड़ी अंकल ने रखी थी सुंदर बहुत थी। अभी मैंने आपको इसमें दिखाई ना, बिल्कुल प्योर शिफॉन में पर्पल कलर की साड़ी, भैया को इसका प्राइस नहीं पता था, काश उन्होंने मुझे बता दिया होता तो मैं लेने की ट्राई करती, क्योंकि बिल्कुल दुपट्टे का प्योर शिफॉन का उसका मटेरियल था, बहुत ही सुंदर। ऐसे साउथ सिल्क वाली टाइप की आपको यहाँ पे साड़ीज़ मिल जाएंगी। बस जो भी लेना अच्छे से चेक ज़रूर करना। अंकल ने खोली थी, उसमें बीच में चीरा लगा हुआ था, तो वो अंकल ने किसी और ही कोने में डाल दी, ठीक है ना। तो यहाँ पे सब साड़ीज़ जो है लॉट में रहती हैं, आप जो बस जो भी लेना अच्छे से चेक करके लेना। और मुझे याद नहीं है एग्जैक्टली, बट किसी मोहतरमा ने इसी शॉप में जो दूसरी दुकान लगती है सूटों की, सलमान भाई की शॉप लगती है और उनके बगल में सूटों की शॉप लगती है इसी दुकान के अंदर, तो उन्होंने वहाँ से सूट्स लिए थे। वो कहती कि आप ऐसी फ्रॉड दुकानें मत दिखाया करो। अरे बाबा, इस दुकान में मैं कभी सूट नहीं दिखाती, मैं सिर्फ सलमान भाई की साड़ीज़ की शॉप दिखाती हूँ और हमेशा कहती हूँ कि हमेशा चेक करके पूरी साड़ी खुलवा के तसल्ली करके लेना। वो सूट्स मैंने कभी नहीं दिखाए। आप अगर अपनी मर्ज़ी से कोई शॉपिंग करते हो तो उसके लिए आप ज़िम्मेदार हो यार। मैं यही तो कह रही हूँ कि मार्केट बहुत बड़ा है, यहाँ पे बहुत सारे शॉपकीपर्स हैं, बट हम किसी हर किसी पर नहीं ट्रस्ट कर सकते। मैं जिन पर पर्सनली ट्रस्ट करती हूँ उनको ही आप लोगों के साथ मैं शेयर करती हूँ, नंबर शेयर करती हूँ, ठीक है। सो चलिए अभी ना मैं आपको आगे दिखाऊंगी धासु कुर्ती वाले भैया के सूट्स का कलेक्शन। उनके बिल्कुल सामने आपको यहाँ पर एक सूट की सेल लगी मिलेगी सुबह सुबह ही आठ पौने आठ बजे। इनकी प्राइसिंग है सिर्फ और सिर्फ साढ़े तीन सौ रुपये और सूट्स कमाल के हैं, बहुत ही ज़्यादा सुंदर। ये भैया ऑनलाइन नहीं देते, लेकिन धासु कुर्ती वाले भैया से मुश्किल से पाँच छः कदम की दूरी पर इनकी दुकान आपको मिल जाएगी। आमना कलेक्शन, जन्नत कलेक्शन वाला जो बिल्डिंग है येलो मैंने आपको दिखाया, उनके बिल्कुल सामने ये धासु सूट्स वाले भैया का शॉप है। इनका दरियागंज की शॉप का कार्ड भी मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है। तो यहाँ से मैं आपको दिखाना शुरू करती हूँ भैया का लेटेस्ट कोट सेट्स का कलेक्शन। आ, ये जो आप देख रहे हैं आज के पूरे वीडियो का ये सेकंड शो स्टॉपर <laughs> सेट है, क्योंकि फर्स्ट शो, शो स्टॉपर तो हारून भैया का सूट था। यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा डिज़ाइनर पीस आपको मिल रहा है। ये कोट सेट है गाइस, ऐसा मैंने भाई अभी तक कहीं नहीं देखा, कहीं नहीं मतलब कहीं नहीं, ना चांदनी चौक में ना लाजपत नगर में। मतलब मज़ा ही आ गया इतने रॉयल पीस को देख के। शाइन भी अच्छी है उसकी फैब्रिक की, साइज़ वगैरह आप भैया से पूछ लेना। तो ये सब कोट सेट्स हैं। ये जो आप पीच कलर का देख रहे हो, इसमें अंदर आपको स्पेगेटी स्टाइल की एक शर्ट भी मिलती है, मतलब थ्री पीस है टोटल। और इस तरीके का आपको याद होगा हारून भैया के पास हम सूट्स देखते थे ऑर्गेन्जा में, सेम ऐसे पैचेस में, और ये आ गया कोट सेट में, कमाल का लग रहा है, बहुत ही सुंदर। नेक्स्ट आ गया आपका ये ऐसा थोड़ा चंदेरी जैसा फैब्रिक था, जो भी लेना एक बार कंफर्म कर लेना फैब्रिक भैया से भी। सो ये एट फिफ्टी का है। देन ये आ गया आपका हैंडवर्क के साथ में, इसका फैब्रिक ना मसलिन है या रियॉन, मेरे को लिटरली पता नहीं चला क्योंकि इसमें प्रिंट बड़ा हैवी है तो टच करने में कुछ एग्जैक्ट पता नहीं चल रहा था। प्लीज़ कंफर्म कर लेना आप जो भी यहाँ से परचेज़ करो। और भैया के पास में एक्सल तक तो होता ही है, डबल एक्सल कुछ पीसेस आपको मिलते हैं। जो भी लेना चाहते हो एक बार प्लीज़ कंफर्म ज़रूर कर लेना, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे आपको चिकनकारी में पाकिस्तानी पैटर्न का सूट मैं दिखा रही हूँ। कलर्स वगैरह के लिए आप भैया को कांटेक्ट कर सकते हो। पूरा आपका थ्री पीस का सेट रहेगा और गेंजा दुपट्टा के साथ में। और इनके पास आपको कुछ इस तरीके के सेट मिल जाएंगे। देखिए प्योर कॉटन की कुर्ती है ये, ये देखो पास से काम, ठीक है, प्रिंट है। और साथ में इसकी सलवार मुझे बहुत सुंदर लगी। ऐसी सलवार देखते ही मेरे को सिर्फ एक लेडी याद आती है, that is doctor Sumitra Yadav ma'am, क्योंकि ऐसी सलवार सबसे पहले मैंने किसी को लाइव अगर पहने देखा था तो सुमित्रा मैम आप थे। <laughs> तो आपकी छवि इससे जुड़ गई है मेरे लिए। सो ये जो आप देख रहे हैं ये लहरिया पैटर्न का सूट था, बहुत ही प्यारा प्योर कॉटन में। इनके साथ साथ आप यहाँ से सिंगल सिंगल कुर्तीज़ भी परचेज़ कर सकते हैं, ठीक है। साइजेस के लिए आपको भैया को ही कांटेक्ट करना पड़ेगा। एक एक डिटेल मैं लिखने लगूंगी ना तो मेरा वीडियो चार पाँच दिन बाद मिलेगा आपको, वो सेम डे नहीं मिल पाएगा, इतना टाइम नहीं होता, ठीक है। और एक और प्यारा सा आपको मैं दिखा रही हूँ, ये फ्रॉक स्टाइल कुर्ती है, full embroidery chikankari pure cotton. So ज़्यादातर कलेक्शन मैंने आपको भैया का दिखाया हुआ है, जो लेटेस्ट था वो मैंने आपको दिखा दिया। इनका कार्ड दोबारा आपके साथ में शेयर कर रही हूँ, इनसे आप घर बैठे भी परचेजिंग कर सकते हो, ठीक है। शिपिंग के चार्जेस सिर्फ एक्स्ट्रा रहते हैं। नेक्स्ट अब मैं आपको लेकर आ गई हूँ नरेश भाई जी की फुटवेयर शॉप पे, और ये रेड पीस मुझे बहुत सुंदर लगा। I wanted to purchase this, लेकिन भैया के पास इसका बड़ा साइज़ नहीं था। और नेक्स्ट आर्टिकल तो भाई होश उड़ा देने वाला है लिटरली। ये सिर्फ टू हंड्रेड रुपीज़ के आर्टिकल्स हैं और सारे ही काफ़ी सॉफ्ट मटेरियल में थे, मतलब बहुत ही अच्छे। मोजड़ीज़ अब यहाँ पे कम है, रईस भाई लाते हैं अगर लाते हैं तो, अदरवाइज़ यहाँ पे ये सारे फ्लैट्स आपको मिलेंगे सिर्फ और सिर्फ टू हंड्रेड रुपीज़ की रेंज में। नेक्स्ट टाइम मे बी क्या आए किसी को नहीं पता। आप सीलमपुर के व्लॉग्स में भी बहुत ही सारे फुटवेयर शॉप्स देखोगे मेरे व्लॉग में, क्योंकि वहाँ पे ना पार्टी वेयर ज़्यादा मिलता है और वो भी काफ़ी ज़्यादा बजट फ्रेंडली प्राइजेस में। आपको प्रॉपर हील चाहिए वो भी मिलेगा, बेलीज चाहिए, सब कुछ मिलता है। प्रोफेशनल वाली वहाँ नहीं मिलती कि जो आप ऑफिस पहन के जा सको, कंफर्टेबल ऐसा डॉक्टर सॉफ्ट वाला कम है मतलब as compare to Inderlok, but वहाँ पे पार्टी वेयर कलेक्शन आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। जो जिसकी प्रायोरिटी है उस हिसाब से काम करो, नो प्रॉब्लम। लेकिन चोर दोनों मार्केट में है, ठीक है, इधर भी है उधर भी है, हर मार्केट में, पूरी दिल्ली में है, तो अपने पर्स मोबाइल का हमेशा ध्यान रखिएगा। अब ये जो आप सैंडल देख रहे हैं नरेश भैया की नहीं है, ये राहुल भैया की है। ये बेबी गर्ल्स का सैंडल का कलेक्शन है। देख के बिल्कुल लग नहीं रहा था कि मैं बेबीज़ के फुटवेयर दिखा रही हूँ, इतने डिज़ाइनर हैं। अब चाचू मामू की शादी में लहंगा पहनना है तो थोड़ी हाइट ऊपर होनी चाहिए ना, नहीं तो लहंगा ख़राब हो जाएगा और उसको उठा के भी तो चलना है स्टाइल से बगल में। सो चाची के बगल में सो, यहाँ पे आपको ऐसी पार्टी वेयर कलेक्शन मिल रही है सिर्फ और सिर्फ टू हंड्रेड रुपीज़ की रेंज में। ये देख रहे हो क्या बात है। मुझे छोटे बच्चों के ना ये जितनी भी चीज़ें होती हैं ये सारी वैसी मिनिएचर जैसी बड़ी क्यूट लगती हैं। और उससे भी ज़्यादा छोटी सैंडल्स आप ये देख रहे हैं, ये रहेंगी आपकी सारी की सारी टू हंड्रेड रुपीज़ की रेंज में। इसके अलावा यहाँ पे बॉयज़ के शूज़ भी हैं। और मैंने आपको ये बात बहुत बार बोली है, शोएब भैया के जो बच्चों के, शोएब भैया के बच्चे नहीं यार, शोएब भैया की जो शॉप है ब्रांडेड कपड़ों की बच्चों के लिए वो, और नरेश भैया के ये जो बच्चों के फुटवेयर हैं, नरेश भैया राहुल भैया के, ये ये दोनों एक ही लाइन में है। तो अगर आपको बच्चों की शॉपिंग करनी है, आपको सिर्फ ब्लू कलर का जो मैंने ट्रांसफार्मर दिखाया है उसके सामने वाली गली में आना है। यहाँ पे बच्चों के कपड़े भी हैं और फुटवेयर भी हैं, तो दोनों काम आसानी से हो जाएंगे, राइट। सो इसके बाद मैं ये आमना कलेक्शन वाले भैया की साड़ी शॉप दिखा रही हूँ। जन्नत कलेक्शन की जो बिल्डिंग है येलो कलर की, बिल्कुल उसके आगे लगती है। और जिन लोगों के सर के ऊपर से ये सब जा रहा हो, प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में लोकेशन का लिंक दिया हुआ है। इंद्रलोक मार्केट का पूरा लोकेशन मैप कैसा है, कौन सी बिल्डिंग कहाँ पर है, कौन सी गली कहाँ है, कौन सा शॉपकीपर कहाँ बैठता है, प्लीज़ आप उसको देखकर आइए। और अभी कल परसों ही मुझे कुछ कमेंट्स पढ़ने को मिले, वो लोग ट्यूसडे को इंदरलोक मार्केट गए हुए थे और दे वर सेइंग कि हमें तो ऐसा कुछ नहीं मिला, आप मिसगाइड करते हो, लोगों को पागल बनाते हो। अरे साईं, आपको किसने बोला ट्यूसडे को इंदरलोक जाने के लिए? और अगर आप डेली मार्केट गए भी हो तो ज़रूरी नहीं है ना कि हर बार जैसा कलेक्शन मार्केट में होता है उस टाइम भी वैसा ही रहे। आप मानोगे नहीं, लेकिन अभी तक भी जी ट्वेंटी की वजह से कई शॉपकीपर्स का जो नया माल है वो उन लोगों तक आया ही नहीं है। तो इसमें किसी की भी गलती नहीं है, ठीक है। अगर आप गए हो ट्यूसडे को इंदरलोक तो ये आपकी मर्ज़ी है, और अगर आपको लगा कि थर्सडे वाला उस दिन लगता है तो ये आपकी गलती है। इसलिए बोलती हूँ वीडियो स्किप करके नहीं देखना है, पूरी इन्फॉर्मेशन लो। Half knowledge is always dangerous. So बीच में मैंने अभी आपको कैप्स दिखाई थी बेबीज़ की, आज मिल रही थी सिर्फ फिफ्टी रुपीज़ में। ये है मेरी फेवरेट बेडशीट वाली शॉप जो कि ब्लू ट्रांसफार्मर के बिल्कुल सामने आपको मिलती है। ये जो आपको बेडशीट मैं दिखा रही हूँ ना, ये है टू फिफ्टी रुपीज़ की। और अब जो मैं आपको दिखा रही हूँ ये किंग साइज़ की है, जो बिल्कुल ऐसे जयपुरी प्रिंट्स आपको मिलेंगे ना लाइट लाइट से, जो आपको देखते ही मन में आए वाओ, वही महंगा होता है। <laughs> ये मेरे साथ हुआ है बहुत बार, जो भी मुझे लगता है हाँ ये अच्छी लग रही है, भैया ये कितने की है, साढ़े छः सौ, साढ़े चार सौ, साढ़े पाँच सौ। बट बिलीव मी भैया के रेट्स बहुत अच्छे हैं। अगर आपको किंग साइज़ वाली जयपुरी बेडशीट लेनी है तो आगे एक शॉप और दिखाऊंगी, उसको भी ज़रूर आप कंसीडर कर सकते हो। और दोनों शॉप्स के बीच में हार्डली बीस कदम का फासला है। अच्छा, ब्लू ट्रांसफार्मर के सामने जो गली जाती है, इसी में मैंने अभी आपको ये सारे गुड्डू भैया के, नरेश भैया के फुटवेयर वगैरह दिखाए ना, तो बहुत देर में यहाँ पर बच्चों का एक कलेक्शन लगा हुआ था। बच्चों के यहाँ पे अभी से वुलन कलेक्शन आने शुरू हो गए हैं। बड़ी ठंड लगती है इन नन्हे मुन्ने गुलाब जामुनों को। सो यहाँ पे टू हंड्रेड रुपीज़ में सेट मिल रहा है। और बाकी जो मैंने आपको दिखाया वो देख ही लिया आपने। देखो ब्लू कलर का ट्रांसफार्मर, भीड़ देख रहे हो कितनी है। इसके बिल्कुल सामने वाली गली में स्टार्टिंग में एक दो दुकानों में ये कलेक्शन था। और ब्लू ट्रांसफार्मर के सामने और कूड़ा घर के बगल में, कूड़ा घर ब्लू ट्रांसफार्मर दोनों अगल बगल हैं, उसके बिल्कुल सामने बहुत सारी टेबल्स पे शॉप लगती है और वहाँ पे सारे जो शॉपकीपर है वो मेरठ से आते हैं। यहाँ पर सबसे ज़्यादा आपको बेडशीट्स, फैब्रिक और कभी भी कुछ भी आ जाने वाली चीज़ें मिलती हैं। जैसे कि कर्टन्स मैं आपको दिखा रही हूँ। ऐसा लग रहा था इन कर्टन से कोई साड़ी बना ले या लहंगा बनवा ले, इतने सुंदर कर्टन्स भाई, मिरर लगे हुए हैं और वर्क हो रखा है, सीक्वेंस लगे हुए हैं। <laughs> बताओ टू हंड्रेड रुपीज़ के कर्टन्स थे सिंगल। और ये जो आपको पीछे टेलीफोन दिख रहा है ना दीवार पे, टेलीफोन वाली गली जो मैं आपको दिखाती थी, इसी गली में अंदर जाके अभी आपको एक बेडशीट की शॉप दिखाऊंगी। इन भैया के पास ना इस बार स्कर्ट्स आई हुई थी और आए हुए थे कुछ ब्लाउजेस। तो येलो ब्लाउज़ पहले तो मैंने अपने लिए शॉर्ट लिस्ट कर लिया, सिर्फ टू हंड्रेड का था और उसकी खूबसूरती आपने देख ली। बट मेरी बगल में मेरी सब्सक्राइबर थी, उनको वो परचेज़ करना था, उनका फेस बता रहा था, तो मैंने सेक्रीफाइस कर दिया। मैंने कहा कोई बात नहीं, मैं बहुत मार्केट घूमती हूँ, कभी कुछ और मिल जाएगा ले लूँगी, आप ये ले लो, नो इशू। वो भी मेरे जैसी थी, दुबली पतली सी, तो <laughs> उनको मैंने दे दिया। और यहाँ पे देखिए कर्टन्स बहुत मिलेंगे। इस बार वो कर्टन वाले भैया नहीं आए थे, पर ये उन्हीं का शॉप लगा हुआ है। ये आलू के चिप्स जैसे जो कर्टन आप देख रहे हैं, ये आपको मिल जाएंगे टू फिफ्टी के टू। और अभी जो मैंने आपको टेलीफोन वाली वो दीवार दिखाई, उसी की गली में अंदर जाके आपको ये मिलेंगे। कर्टन नहीं है, सॉरी, ये क्या है, मुझे नींद आ रही है, मेरा सर दर्द हो रहा है बहुत। बेड शीट्स है, प्योर कॉटन की बेड शीट्स। और कलर्स देखो यार, कितने कितने शाही हैं, बहुत ही सुंदर है। तो यहाँ पे साढ़े चार सौ है किंग साइज़। और फ़र्क मैं आपको बताऊँ, इनका जो पिल्लो कवर है उसमें आपको चेन मिल रही है। बाहर जो मैंने आपको शॉप दिखाई उसमें चेन नहीं है। तो चॉइस इज़ योर्स, दोनों किंग साइज़ हैं। वो फोर हंड्रेड था, ये फोर फिफ्टी है, ठीक है। ये भैया जो ऊपर चढ़े हुए हैं बांदर जैसे, इनके पास आपको ये कलेक्शन मिलेगा। नंबर भी मैंने यहाँ पे शेयर कर दिया है, राइट। और इनकी दुकान से जस्ट मैं बाहर निकली, वही कूड़े घर और ट्रांसफार्मर के सामने वाले एरिया में बहुत यहाँ पे फैब्रिक मिलता है, आपको पता है। सो अस्सी रुपये मीटर में ऑर्गेन्जा फैब्रिक मिल रहा था, जिसपे कि ये पूरा एम्ब्रॉयडरी और ऐसा जरी का काम था। अच्छा है लहंगा वगैरह बनाने के लिए, नॉट बैड. और ये सब इनके पास मिला जुला सब फैब्रिक था, ये कभी भी कुछ भी आ जाता है यहाँ पे। तो चलिए अब आप मुझे विदा दीजिए, मेरे सोने का टाइम हो रहा है, मैं बहुत ज़्यादा थक गई हूँ। गलती से अगर व्लॉग अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। इसी तरीके के और वीडियोस देखने के लिए स्टे ट्यून्ड।